हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब दूसरी तरफ चीन है और चीन का टेंशन अब आप इस समय समझ सकते हैं और यह वही चीन है जिन सेनिकों ने चीन की सीमा में बलेदान दिया उनके शव तक उनके घर तक नहीं पहुंचे सेना में पहले ही रोश है और इधर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी हैं जो अपनी सेना के बीच इस समय पहुंचे हुए हैं उनका मनोबल बढ़ा रहे हैं उनके साथ हैं इस समय इस्थिती का पूरा आंकलन प्रधान मंतरी के द्वारा किया जा रहा है और आग जब 12.12 एक बजे ले से लोटेंगे वो तो उसके बाद वो उचिसतर ये बैठक भी उन्होंने बुलाई हुई है और यह देखिए च्शे तस्वीरे आपके सामने हैं प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी पहुंचे हैं फिर निमू फॉरवर्ड पोस्ट्स पहुंचे हैं वो हौसला बढ़ाने के लिए एक अच्छा प्रयाश प्रधान मंतरी मोदी का सेना के बीच पहुंच कर ये बताने का बताने की कोशिश की आज सेना के साथ इस विशम परिस्थिती में जो चीन के साथ विवाद बढ़ा हुआ है तो पूरा देश और देश का नेत्रत्व खड़ा हुआ है पूरा देश के लांडरा देश चीन के साथ और सेना के साथ इस चीन का गेवाद बलत कीए पूरा देश लेंगे इस समय क्या आप डेट है प्रधानमंत्री कितनी देर में ले एरपोर्ट पहुंचेंगे कोई जानकारी आपके पास बिल्कुल शोबना अभी जो जानकारी मिल पाई है जो पुलिस के आला अधिकारी उन्होंने पूरी यहां पर डिप्लामेंट कर दी है सिक्यूरिटी की की एरपोर्ट के आसपास मीडिया कर्मियों को बताए कि यहां से आगे नहीं जाना है मुवमेंट रोख दिगई है, सड़क पर रोख दिगई है, हेलिकॉप्टर्स अभी उतरे हैं, हैप्टर्स उतरे हैं, ले एरपोर्ट पर, मिलेटरी एरपोर्ट पर, यहाँ से यह माना जा रहा है कि इस रास्ते से ही शायद हो सकता है हॉस्पिटल जाए, हाला कि अधिकारिय अब पुलिस अधिकार, दाथ पुलिस खड़ी है यहाँ पर, यह पूरा इलाका, पूरा सैनिटराइज कर दिया गया है यहाँ पर, और हो सकता है कि इसी रास्ते से भी वो, प्रदान मंतरी, नरेंद मोधी, थलसे ना प्रमुक के साथ, और सीडियस के साथ, ले हॉस्पिट जाल जाएं, हलाकि इस कारिकरम की कोई जानकारी दी नहीं जाती है, वो इसलिए क्योंकि सुरक्षा कारणों के चलते यह दोरा बहुत संवेधनशील दोरा है, नीरज, सामरिक द्रश्टी से ले लद्दाक की अपनी एक एहमियत है, ऐसे में चीन के साथ विवात तो चली र हत्व है, और लद्दाक का इसलिए भी है, क्योंकि जब धारा 370 हटाई गई थी, याद होगी पांच अगस्त को हटाई गई थी, उसके बाद से चीन और पाकिस्तान दोनों की तरफ से ही जो इस तरह की बात आया थी सामने की भारत इस तरह का इस तरह का डिरने क्यों लिया है यहाँ पर और इसी ने इसकी महत्पूर्ट सामरिक इसकी महत्पूर्टा है और इसलिए बनाए गया है, अगर आगर बात करें, अक्सरी चीन जो कभी इसी लद्दाक का इलाका हुआ करता था जिस पर 1962 से चीन का कबजा है, गलवान घाटी उसके करीब अला इलाका है, वह पर चाहिए चीन का का इलाका का मात रहात कर्वा जो बनाए जाए चाहिए प्रदान गारे तरह चाहिए उस समय की तस्वीर है जो निमू पहुंचे है, बंदे मात्रा, भारत माता की जाए कर दो कि भारात माता की जय वन दे वन दे वन दे वन दे माता की जय और लगातार सुबह से ही जिस मनुबल की हम बात कर रहे हैं और यह कहां भी गया एक फिल्म का डायलोग ता हो इस दा जोश हाई सर वही दिखाई दे रहा है हुई कि बारत माता की जय होन दे वन दे णीज जय होन दे वन दे वन देugs बारात महता की जय वन दे वन दे वन दे वन दे वन दे वन दे लेट लेट इन जनल हरिंदर सिंग की गड़ी है यह नीरज नीरज आपको जानकारी दे रहे हैं बताईए जो अभी एक गाड़ी बाहर निकली थी वो 14 कोर के कमाडर लेटर इन जनल हरिंदर सिंग्गी थी गाड़ी थी वो यहां से भी भाहर निकली है इसके माइच नहीं है कि हो सकता है कि अपतदान मंत्रे का काफिला भी बाहर आने वाला हो जी बिल्कुल नीराज और जिस तरीके की तस्वीर हमें मिल रही है वंदे मात्राम भारत माता की जै ये तस्वीर हम आपने दर्शकों को दिखा रहे हैं ये वीडियो एक फिल्म का डायलोग था नीराज आप तक मेरी आवास पहुंच रही है जी बिल्कुल पहुंच रही है जी नीराज ये वीडियो में अपने दर्शकों को इससे में दिखा रही हूं और मैं उस फिल्म के डायलोग को याद कर रही हूं नीराज हाओ इस दा जोश हाई सर इसमें बंदे मातरम और भारत माता की जो जैकारे लग रहे हैं वो बिल्कुल उसी आवाज में उसी बुलंदी के साथ है बिल्कुल जोज, हाउज दा जोज ये एक तरह से वार क्राई भी कह सकते हैं और मनोबल बढ़ाने के लिए किया जाता है सेना में किया जाता है बहुत पहले से लेकिन इसको जो पॉपलर किया वो जो सर्जिकल स्ट्राइक पर मूवी होनी थी बिल्कुल जोज देश के लिए कैसे लड़ पाएंगे तक जोऊफ गावज देश के लिए कैसे लड़ पाएंगे ना के बल मुकाबला कर पाएंगे, बलकि उनके दाथ भी खटे कर सकते हैं, जैसे कि इस वक्त भारती सेनिकों ने जीन सीवा पर कर रखा है, गलबान घाटी में किया, गलबान घाटी में जीन जीना के दाथ खटे किये, वो सिर्फ इसी बज़े से किया था, क्योंकि उनका जो जीन जीन जाएंगे, अभी आपने बताया कि लेटिनेंट जनरल हरंदर सिंग की गाड़ी वहां से निकली है, 14 कोर कमांडर के कमांडर हैं वो, तो इसका मतलब क्या वो लॉट आएं निमू घाटी से और वो प्रदानमंत्री के साथ वहां निमू में मौजूद थे, जिनों जाटी से निमू आपके सामने ये वीडियो की आवाज भारत माता की जय और वंदे मात्रम लगातार हम आपको सुनवा रहे हैं, हाउस दे जोज, हाई सर, तो इसी जजबे को बढ़ाने के लिए, इसी मनुबल को बढ़ाने के लिए, आज प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी हमारी सेना के बीच ये बताते हुए कि पूरा देश और देश का नेत्रत्व सेना के साथ खड़ा हुआ है, लेटिनेंट जनरल हरिंदर सिंग की काड़ी अभी एरपोर्ट चे बाहर निकली थी और वो निमू में प्रदानमंत्री के साथ मौजूद थे, इसका मतलब बस लेंड की हैं, यहाँ पर एरपोर्ट पर की हैं, तो उनमें यही माना जा रहा है कि प्रदानमंत्री होंगे, CDS होंगे, और कुछ थल सेना प्रमुक और कमांडर लेटिनेंट जनरल हरिंदर सिंग होगे, उनकी गाड़ी बाहर निकल चुकी है, और आप किसी भी वक्त की दे चाहते हैं कि जब इस तरीके का बड़ा वी आई पी मूमेंट होता है, खुद प्रदानमंत्री पहुंचे होंगे, तो क्या एर मिसाइल डिफेंस सिस्टम भी पूरी तरह से तैनात होता है, क्योंकि बहुत समेधन चील है यह दौरा इस समय हमारे सेना प्रमोग, CDS, खुद एर मिसाइल डिफेंस सिस्टम बहुत पहले से ही तैनात हैं यहाँ पर इस जगह पर और क्योंकि बहुत समेधन चील होता है, पालिट दौरा या फिर जो एर होस्टेस होती है पूर के दौरा कि यह एक मिलिटरी एरपोर्ट है, यहाँ पर तस्वीर ना ली जाए, इतना समय यहाँ पर हमेशा से ही, यहाँ पर क्योंकि combat air patrolling होती है, पाकिस्तान किसी बहुत करीब है, LOC बहुत करीब है, LAC भी बहुत करीब है, तो air missile defense system यहाँ पर बहुत पहले से ही है, यहाँ पर जैसे कि लगाता है, तबसे तो और extra moment यहाँ पर किया गया है, यहाँ पर बहुत, जहाँ पर भी अगर हम बता नहीं सकते हैं कहाँ पर है, लेकिन महाँ पर सब जैके air missile defense system है, fighter jets सुख होई combat air patrolling कर रहे हैं, वो इसलिफ इसलिए है, क्योंकि प्रधानमंती नर्दमोदी इस वक्त यहाँ लेलाद्दाग में मौझूद है, उसी के लिए combat air patrolling भी आज की जा र जाते हैं, लेकिन आम आदमी को इस सब पता नहीं होता है, कि जब इस तरीके से कोई सब्मेदन चील दोरे पर कोई बड़ा नेता प्रधानमंत्री स्तर का अधिकार, प्रधानमंत्री खुद होते हैं, और बड़े अधिकारी उनके साथ मौझूद होते हैं, तो क्या सुरक् हुलिए को प्रधानमंत्री यहां पर आते हैं, तो यहां पर जो अधिकार प्रधानमंत्री खेल को इनके सब का न्यूद चाहिए अधिका हो में सब सुख विश्प्र थाम पास की निवों की और एर मिसाइल डिफेंस सिस्टम तो हमेशा तैनाथ रहता ही है कि कहीं दुश्मन की तरफ से कोई मिसाइल क्योंकि देखे शुक्रा हम एक बार पहले भी बात कर रहे थे कि यहां पर बहुत जरूरी होती ही कि सुरक्षा का भी बहुत ध्यान रख जाए जिस तरह से जी बिलकुल नीरज आप बने रहे हैं और मेरे साथ मेजर जनरल विशंबर दयाल जी भी जुड़ गए हैं विशंबर जी बहुत एहम है यह दोरा अचानक बिना किसी सूचना के प्र खासकर इस ताइम पर इसका एक बहुत अच्छा मेसिज जाएगा हमारे जवानों को हमारे आफसर्स को हमारे जो लोग तेनात हैं सिक्यूरिटी फोर्सर्स को देश को देश की जन्ता को दुश्मन को चाइना को चीन को एक बहुत अच्छा है बहुत तो ची समझी चाल के त और दिप्लोमेटिकली बात्चीट कर रहे हैं और आमने सामने एक दूसरे को आख दिखा के खड़े भी है तैनाथ भी है तो इस ताइम पर इस किसम का दोरा एक बहुत अच्छा मेसेज बेज़ता है बहुत अच्छा नेरेटिव सेट एक मिनिट मैं आपको रोक रही हूं अभी हमें कुछ गाड़ियों का काफिला दिखा है तस्वीरों में जी ये ये ओफिसर्स की गाड़ी है प्रधान मंतरी का काफिला नहीं है ऐसा लगता है जी और अभी आपने बताया थे कि कुछ देर पहले लेट्टिन जेनरल हरिंदर सिंग की काड़ी भी यहां से गुज जी फायर और फ्यूरी फायर और फ्यूरी जी मैं इस समय अपडेट चाहूंगी नीरा जाप से ये चौधवी कोर है लेकिन हर कोर का एक नाम होता है जी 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 शुबना जो गाड़ियां निकल रही है वो ऑफिसर्स की गाड़ियां ऐसा लगता है निकल रही दिरीदे करके जो पहली वाली गाड़ी थी हमने दिखा था कि उसमें चाहिद लेटर जनल हरिंदर सिंग बैठे वे थे वो गाड़ी निकली है वो हॉल ऑफ फेम है यहां पर एक थोड़ी सी दूद पर यहां से जो एक छोटा था यूद्मोरियल है वो सिनिकों के समान के लिए है तो उध में जब भी लेए हम लोग पहुषते हैं कोई भी पहुषते हैं कोई भी पहुषते हैं श्मेर ह कुँषता है पूरी होता है चब कोई भी आये यहां पर वी आई पी होता है तो उनके लिए भी होता है तो शायद हो सकता है उसी कि अंतरगत शायद अभी थोड़ा ओड टाइम लगड़ा है अंदर और जैसी वह बहार निकलेगे हैं हम आपको बताएंगे कि प्रदानमत्री नरीदमोदी क है यह हमारी कोर जो है यह कारगिल के बाद यहां पर स्ताफित हुई थी तो जब कारगिल के यूद के टाइम पर हमारे पास यहां पर सिर्फ एक डिविजन था तो इस पूरी सेंस्टिविटी को देखते हुए पकस्तान और चाइनीज सेंस्टिविटी को देखते हुए हमन लंबा रस्ता कवर किया है लेकिन जहां तक आज की एहमियत है देखिए मैं आपको एक बताना चाहूंगा वहां पे एर डिफेंस और यह सब तो अलड़ी एक्जिस्ट है विकॉज एंवाइमेंट है वी आर अलमोर्स एक वार तो यह सब प्रोटेक्शन है लेकिन जो सबसे ब ऐसे बहुत ही चीज़ें जो कि इन्विजिबल है जिसका की फोर्टीन कोर ने पूरी की पूरी उसकी सेंस्टाइजेशन उसको एक्टिवेट किया होगा काई प्राइमिनिस्टर सेफ लिया से और बहुत अच्छा मैसेज है बहुत क्योंकि वाह एक्लिमेटाइजेशन की ज बिल्कुल ठीके नीरज राजपूत कम एक बर फिर से रुक करना चाहूंगी नीरज एक बड़ी बात जो रिटार्ड एफिरेंट जनरल मेजर जनरल विशम मरदयाल जी कह रहे हैं कि जाहिर सी बात है कि एक तरफ मिसाइल जो हमला है उसको रोकने के लिए या हर तरह के सुर टेकनलोजी है, बहुत एडवांस टेकनलोजी है उसके पास, एलक्टोनिक वार्फेर में उसकी महरत हासिल है उसके पास, ऐसा कहा जाता है कि जो वो उपर उनान बढ़ते हैं जो फाइटर एरक्राफ्ट या फिर जो हलिकॉप्टर से उनको भी जैम कर देता है, इस तरह की जो है वो चीन के पास है, इसलिए बहुत जरूरी है कि इसको काउंटर करने के लिए ही, जो हम लोग पहले बात कर रहे थे, सुरक्षा कारणो की बात कर रहे थे, वो भी बहुत जरूरी है और इसलिए वाई से ना यहाँ पार पूरी तरह से अलर्ट है, कॉमबेटियर जाते हैं इस तरह के दोरे, लेकिन इस तरह का माहूल यहाँ पर कॉंट्री जोन में है, यहाँ पर आये हैं, इसलिए जानकरी आ गई सामने कि प्रधान मंतरी यहाँ पर पहुंचे है, लेकिन यह बहुत ही गोपनी है दोरा था प्रधान मंतरी नरेद मोदी का, बिल्कुल जड़ों में वो लोटने वाले उन घायल सैनिकों से वो मुलाकात करेंगे, बहुत एहम है यह दोरा, अंतरराश्ट्रिये, मंच पर भी कहा जाए कि यह बहुत बड़ा संदेश है पूरी दुनिया को देखे शोबना इसको अगर हम तीन तरह से देखें, पहली बात यह कि प्रधान मंतरी लदाख लेख पहुंचते हैं, इस ऐसे समय में पहुंचते हैं, जब भारत और चीन के बीच में सीमा पर तनाव चल रहा है, इसके माइने क्या है, जिस जगा का चुनाव उन्होंने किय वो लाइन ऑफ एक्चल कंट्रोल से ज़्यादा पास में है, यानि पाकिस्तान से लगी हुई वास्तिविक नियंतर्ण रेखा, जो पाकिस्तान से लगी नियंतर्ण रेखा है, उसके करीबे, लेकिन ये दोनों मोर्चे, दोहरे मोर्चे पर संदेश देता है, यानि टू फ उस चीज का जवाब देगा, इसके अलावा प्रधान मंतरी जाके मिलते हैं, बेस हॉस्पिटल में, लदाख में, गल्वान घाटी के अंदर, संघर्ष के अंदर, चींट से मोर्चा लेने वाले उन सैनिकों से, उनकी होसला अफजाई करते हैं, बहुत महत्पूर्ण होता ह वो भी उन्होंने देखा होगा, किस तरीके की सिचवेशन है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें होती है, ब्रीफिंग्स में आप चाहे घंटों बैट लीजिए, लेकिन जब आप अपनी आँखों से स्थिती को देखते हैं, ग्राउंड रियालेटी देखते हैं, ग्राउंड मोर्चे पर सिती आई है, तो भारत के प्रदान मंतरी अग्रिम मोर्चों पर गए हैं, सेनिकों से उन्होंने समवाद किया है, ये चीज़ें बहुत छोटी होती है, टोकन होती है, लेकिन इनका इंपक्ट बहुत जादा होता है, जिन वीडियो में आपने देखा कि किस तरी पर संदेश दिया है कि चीन की दादागिरी के खिलाफ भारत जवाब देने के लिए खड़ा हुआ है, और इससे पूरे क्षेतर के अंदर ये मैसेज भी जाएगा, जो लोग चीन की दादागिरी से परेशान है, कि भारत जैसा बड़ा देश इस मामले के उपर चीन की नरेंद्र मोदी का आज इस दौरे के जरिये की देश और देश का नेत्रत हुसेना के साथ खड़ा हुआ है, मनुमल बढ़ाने की ये कोशिश देश की भी और देश की सेना की भी, तो ये दो तस्वीरे आपके सामने, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का लेका और चक दौ प्रोड़ा